ओम सिरीगने साइनमा दोस्तो एस्ट्रो समादान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो सितंबर सौंबार के रासी फल के बारे में की हा दिन तुला रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नौटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने विडियो पहुंश सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा तुला इस्तिती में काफी सुधार आजाएगा अचानक से धन प्राप्ति के आफसर आपके जीवन में आएंगे जो आपके भविस्षे में आपके लिए एक बहतर आर्थिक जीवन का मार्ग प्रस्तुत करेंगे शिक्षा के लिए बहतरीन समय रहेगा और आज आप अच्छी उप आपके लिए मददगार हो सकते हैं किसी योजना के बारे में आप विचार कर सकते हैं थोड़ा धहरे से काम लेना होगा और टकराव की इस्तितियों से आज आज आप बच कर चलें आप सांत लहजे में बात करेंगे तो लोग आपकी काफी तारीफ करेंगे दोस्तों आपकी लाब मिलेगा उन्हें मन चाई नोकरी प्राप्त होने से अच्छे धनलाब के सुरोत जुड़ेंगे इस समय में जो कुछ कार्य हो रहा है उसे सफल बनाने का प्रियास बहतर हो सकता है कुछ बिगडे हुए कारों में सुधार होने की संभाव ना है विपरीत परिस्तितियों म जो आपके लिए कामियाबी और खुश हाली लाएगा अपने उद्देस्यों की और सांती से बढ़ते रहें और सफलता आपको मिल सकती है अगर हालत का आपने धहरे से सामना करा तो आपको अच्छे परिणाम प्राप्त हो सकते हैं कामकाजिके नजरिये से आज का दिन वाक होगा और समाज में भी आपका और आपके परिवार का मान सम्मान बढ़ेगा आपको परिवार की जरूतों को ध्यान में रखकर कार्य करना होगा जो कई बार आपके नियंतर से बाहर होगी और इसके लिए आप परिशान भी होंगे दोस्तों साथ साथ कोई खास सौधा या बड़ा फैसला लेने से बचें कोई फैसला नहीं लेने और नतीजा नहीं मिल पाने में आप परिशान हो सकते हैं दिनवर कहीं न कहीं से रुकावट के इस्तिती रहेगी जो समया कर किसी को भी कोई बिना मांगी सला ना दें कठिन परिश्रम से सभी कर रहे आपके पूरे हों हैं संवेदन सील मामलों में समल कर चलने की आपको आज आवश्यक्ता है संसादनों पर खर्च होने से मांसिक असांती तथा तनाव पूर इस्तिती हो सकती है आत्म विश्वास के आभाव में कियेगे कारों में रुकावट तथा बादा उत्पन हो सकती है वेवसाइक द्रश् अपने परिचीतों पर अपने फैसले थोपने की कोशिस करेंगे तो आप अपने हितों को ही नुकसान पहुचाएंगे सुनी-अन्सुनी बातों पर आखें मूंद कर यकीन ना करें और उनकी सच्चाई को भली बाती पर्खें वानी पर नियंतर रखना होगा अन्यता कले होने की संभावना भी रहेगी साफधान रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो किसी तरह की यात्रा या किसी तरह की सौपिंग इत्यादी को लेकर कहा सुनी हो सकती है ऐसे में आपको मदुर संबंद बनाए रखने का प्रियास करना आवश्चक है आपके प्रियास से इस्तिया अनुकूल हो सकती है आप अपने रिष्टे को नई रचनात मकता देंगे और उसको मजबूत बनाएंगे इस दोरान आप एक दूसरे के प्रती अत्यादिक आकर्षन भी महसूस करेंगे लेकिन ध्यान रखें मर्यादित आचनर करना ही सर्व था उचित होगा साथिसा दोस्तो आपको अपने प्रेतम को यह भी महसूस कराना होगा कि वास्तम में यह रिस्ता आपके लिए काफी महत्व रखता है और आपका प्रेतम ही आपके लिए सब कुछ है दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन शाबित होने वाला है दोस्तो इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं जब कवेवेशाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो वेपार धंदा आज अच्छा चलेगा और कारे छेतर में सफलता मिलेगी हलाकि कारे भार की अधिकता रहेगी जिसके चलते मेहनत आपको अधिक करनी पड़ी और पूरा दिन भागदोर में बीतेगा कामकाज के सिलसले में आज आपको कोई छोटी आत्रा पर भी जाना पड़ सकता है जो आगे चलकर आपके लिए काफी लाबदाएक सिद्ध होंगी साति सात आज आपको धन प्राप्टी के भी अनेक और अवशरो की प्राप्टी होगी जिससे आपका मन बहुत अ क्रसन रहेगा दोस्तो साति सात मेडिकल से जोड़े च्छत्रों के लिए दिन आज आपके लिए बहुत अच्छा रहने बाला है नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी दिन आज का काफ़ी मिला जुला रहने वाला है साथ साथ आज आज आपको अपने वैवसाय को लेकर कोई यात्राएं हो सकती है जिनका आपको शकारात्मक परिणाम प्राप्त होगा जे हैं दोस्तो वैवसैक दरश्टी से आज की स्तिती आपके लिए काफी अनुकूल रहने वाली है और इस समय कुछ अच्छा लाब आपको प्राप्त हो सकता है जिसका आप लंबे समय से इंतजार कर रहे थे दोस्तो बात कर लेते हैं अज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको अपने स्वास्त को लेकर बिल्कूल भी चिंतित होने की कोई आवश्यक्ता नहीं है आज आपका स्वास्त आपका भरपूर साथ देगा आज आपके स्वास्त के सितारे आपका भरपूर साथ देंगे आज आप अपने आपको उरजावान और बिल्कुल तनावमग तो महसूस करेंगे जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा साथे साथ दोस्तों अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों आज आप इसनान आदिसे निर्वत्र होने के बाद अपनी श्रद्ध के अनुसार अपने शामर्थ के अनुसार चावल दूद या फिर चांदी का दान करें जैंदोस्तों ऐसा करने से भगवान शिव प्रसन होने के साथ साथ आपका चंद्रमा भी मजबूत होता है इससे ज जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कारें बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तों भगवान भुलेनात का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै भुलेनात अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद